जनरल साइंस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिजीज़, दैट इज़ बीमारियाँ, ठीक है। तो इसमें करीब करीब आपके पास चालीस चालीस से पैंतालीस बीमारियाँ इकट्ठी हो जाएंगी। आपको हर बीमारी में ये याद रखना है कि ये बीमारी बैक्टीरिया करते हैं, प्रोटोजोआ करते हैं, वायरस करते हैं, या फिर जेनेटिक बीमारी है, या फिर विटामिन की कमी से होती है, किसकी कमी से होती है। तो एक क्वेश्चन पक्का है कि HCS exam में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप एक बार वीडियो को पॉज करके एक मिनट के लिए सोचना कि प्रोटोजोआ होता क्या है, ठीक है, प्रोटोजोआ होता क्या है और इससे होने वाली बीमारियां आपको कौन-कौन सी याद आ रही है, इससे होने वाली बीमारियां कौन-कौन सी याद आ रही है आपको, सबसे पहले ये सोचो आप। सो protozoa होते क्या है, एक तो ये सिंगल सेल्ड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होती हैं और ये यूकैरियोट्स होती हैं। क्या होते हैं ये? यूकैरियोट्स होती हैं, ठीक है। Protozoa single celled micro organisms होती हैं। अब प्रोटोजोआ से बीमारियां सोच लिया आपने, मतलब होपफुली। तो इसमें एक तो है आपके पास, जैसे एक याद रख सकते हो डीएमके। डीएमके एक पार्टी है, डीएमके पार्टी का एक बंदा था वो एसपी बन गया, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बन गया। तो याद रख सकते हो आप डी से डायरिया, ठीक है, डायरिया। सेकंड एम से आप याद रख सकते हो मलेरिया, एम से क्या याद रख सकते हो मलेरिया। उसके बाद के से क्या याद रख सकते हो काला आजार, काला आजार, ठीक है। और एस से क्या होगा स्लीपिंग सिकनेस, स्लीपिंग सिकनेस। और पी से क्या होगा आपके पास पायरिया, ठीक है। तो ये पांच बीमारी आपको याद रखनी है। उसके बाद ये इफेक्ट किस पे करेंगी, ये किसके ऊपर इफेक्ट करेंगे। जैसे जो डायरिया है वो बेसिकली इंटेस्टाइन के ऊपर इफेक्ट होगा इसका, किसके ऊपर, इंटेस्टाइन, ठीक है। पेट की वजह से डायरिया हो जाना तो वो प्रोटोजोआ की वजह से होते हैं। एम फॉर मलेरिया, मलेरिया का इफेक्ट किसके ऊपर होगा, एक तो आपके रेड ब्लड सेल्स के ऊपर होगा, दूसरा लीवर के ऊपर होगा। किसके ऊपर, लीवर के ऊपर। काला आजार, काला आजार बेसिकली बोन मैरो पे आपके इम्पैक्ट डालेगा, कहाँ पे, बोन मैरो पे। उसके स्लीपिंग सिकनेस, तो स्लीपिंग स्लीप किससे रिलेटेड है, ब्रेन, तो स्लीपिंग सिकनेस ब्रेन पे आपके इम्पैक्ट डालेगा। और पायोरिया किस पे ऊपर डालेगा, जम्स के ऊपर, जो मतलब कि जो ब्लड, ब्लड आना शुरू हो जाएगा जम्स में से। तो ये पांच बीमारियां आपने याद रखनी है। डीएमके का जो एक बंदा था वो एसपी बन गया, ठीक है। तो प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियां आपके पास ये पांच बीमारियां आप पक्की कर लो, ठीक है। तो ऑप्शन में अगर मलेरिया आएगा तो malaria is cause by bacteria, तो वो कम से कम वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे बैक्टीरिया से होने वाले डिजीज।